Good morning students, page number thirty open करेंगे पार्ट पाँच का। कल तक हमने पढ़ा था कि तुझे मैं अभी नदी में फेंक कर आता हूँ। किसने कहा था ये? मुखजोर सिंह ने अपने बेटे को। मुखजोर सिंह ने अपने बेटे को कंधे पर बिठा लिया और नदी की तरफ़ चल पड़ा। नदी गाँव से बहुत दूर थी। वह पैदल चलते हुए सोच रहा था कि यदि उसका बेटा रास्ते में रोएगा तो वह समझाकर उसे क्षमा कर देगा, परंतु उसका बेटा आराम से कंधे पर बैठा रहा। मुखजोर सिंह ने उसे डराने के लिए कहा, नदी पास ही है। बेटे ने कहा हाँ पिताजी, मुझे भी लहरें उठती हुई दिखाई दे रही हैं। बेटे का कथन सुनकर उसका क्रोध शांत हुआ और उसने उसे कंधे से उतारा और पूछा, मुझे सच सच बता, तूने उस आदमी से कुछ कहा या नहीं? बेटे ने उत्तर दिया, मैंने उसे कुछ नहीं कहा, परंतु अपनी माँ से कहा था कि एक पागल आदमी मेरे पिता की दातुन लेकर भाग रहा है। मुखजोर सिंह ने उसकी पीठ थपथपाते हुए कहा, बेटे, एक दिन तू दुनिया में अवश्य ही मेरा नाम रोशन करेगा। अभी हम इस लेसन के शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर करते हैं। शब्दार्थ में है पहला दास्तान, कहानी, नियंत्रण, काबू, दंगल, कुश्ती, पौष्टिक भोजन, संतुलित भोजन, सामान्य, साधारण। प्रश्न उत्तर में पहला प्रश्न है, धरती पटक सिंह अपनी शक्ति बनाए रखने के लिए क्या क्या करता था? उत्तर है, धरती पटक सिंह अपनी शक्ति बनाए रखने के लिए घंटों व्यायाम और पौष्टिक भोजन करता था। प्रश्न दो, मुखजोर सिंह अपने घर से क्यों भाग गया? उत्तर, जब धरती पटक सिंह मुखजोर सिंह के घर कुश्ती लड़ने गया तो मुखजोर सिंह उसकी आवाज़ सुनकर डर के कारण अपने घर के पिछले दरवाजे से भाग गया। प्रश्न तीन, हाथी को आँगन में गिरा देखकर माँ ने क्या कहा? माँ ने कहा, बेटा, घबराने की कोई बात नहीं। इस चूहे को, चूहा किसको बोला था? हाथी को। इस चूहे को झाड़ू से बाहर कर दो। प्रश्न नंबर चार, मुखजोर सिंह ने अपने बेटे को नदी में फेंकने की बात क्यों की? उत्तर चार है, जब बेटे ने बताया कि धरती पटक सिंह हमारा खजूर का पेड़ उखाड़ कर भाग गया, तब मुखजोर सिंह ने गुस्से में आकर बेटे को नदी में फेंकने की बात की। तो अभी हम ये प्रश्न उत्तर और शब्दार्थ अपनी फेयर नोटबुक में लिखेंगे और फिर इनको याद करेंगे। लेसन या प्रश्न उत्तर याद करने से पहले पाठ को कम से कम दो बार ज़रूर पढ़ेंगे। Thank you.